पुन्च में नियंत्रन रेखा पार कर आये एक पाकिस्तानी युवक को घुस्पैट करते हुए सेना ने गिरफतार किया है पुलिस सूथलों के मुताबिक एक युवक जिसका नाम है दिल्शान पुत्व सईद एहमद 19 निवासी हजीरा कोटली आज दिन को पुन्च के बलनोई इलाके में भारत पाकिस्तान नियंत्रन रेखा को पार कर घुस्पैट कर रहा था जहां सेना के अलग जवानों ने उसे गिरफ्तार कर लिया गया हालो कि गिरफ्तार युवक सेना के कबजे में था जिसकी पूछताच करने के बाद में धर पुलिस को सौफ दिया गया है और उससे पूछताच की जा रही है यह पाता लगाया जा रहा है वह किस मकसद से भारतिय सीमा को लांग कर रहा था वहीं आ CVSE Affiliated के LM International School पठान कोट पहली से 12 तक का दाखिला शुरू जमु कश्मीर स्टुडेंट्स के लिए स्पेशल पैकेज का सुनहरी मोका 9216504779 के LM International School पठान कोट